हेलो प्रेंड वेलकम तो बाजीराव रेटी इंस्चुट टूडे इन लेसिस के आज क्यांक में हम साथ दिसंबर दो हजार तेईस के प्रमुख समाचारों को देखते हैं आज देखें तो तीन प्रमुख समाचार हम चर्चा करेंगे आज के अपने अंक में पहला है कि चक्रवात मिचौंक इसका प्रभाव तो दिखाई दे रहा है पूरा चेंड नई से सुरू हुआ मतलब त ये एक इंडियन एक्स्प्रेस का एक्स्प्लेनेशन आया था कि इसके कारण चिन्नई में एक भयानक बाड देखी गई जो कहीं ने कहीं आठ साल पहले 2015 में दिसंबर में लगबग देट भी वही एक दो दिन का अंतर था ये चार तारीक को दिखाई दिया वो एक और दो को दिखाई दिया था तो लगबग आठ साल पहले आयोई एक भयानक बाड थी उसी की याद ताजा कर दी तो यहां पर हम समझने की कोशिस करेंगे कि उस समय की बाड और इस समय के बाड ये जो आई चिन्नई में बाड है दोनु में नेचर में क्या अंतर है या क्या समानताए ठीक है और थोड़ा बहुत जो है कि मेचांग का इस बार इतना चिन्नई में बाड पर कियो प्रभाव रहा इसको हम समझने की कोशिस करेंगे ठीक है दूसरा न्यू जो है वो है स्टेंडर्ड और पूर करके एक ग्लोबल रेटिंग एजनसी है काफी परतिष्ठिट ग्लो अप्रेल 2023 से सुरू होके 31 मार्च 2024 तक है तो यानि वित्तवर्श 23 24 24 25 25 26 27 को लेकर जो है उसने विवन आकड़े जारी किये हैं जो कहीं ने कहीं वो बताता है कि इस दोरान भारत दुनिया की प्रमुख जो बड़ी अर्थ व्योस्थाव में है उसमें से लगातार सबसे ज् कुछ कासंस बताएं हैं कुछ औसर बताएं हैं उसको हम समझने की कोशिस करते हैं ठीक है तीसरा समाचार जो है वह है अभी जैसे कि आपको कॉप 28 सम्मिलन चली रहा है तीस नोंबर से उसमें 20 मौसम संगठन जो की सनुटरा संग का एक मौसम समंधी आर्गनाजेशन है उस को प्रकासित किया है और उसमें बताया है कि भारत जो है का जो पिछला 2011 से 2020 का दसक है वह आद्र यानि की वेट और उष्ण गर्म दोनों चीजों से इसमें प्रभावी दिखाई देता है ठीक है चलिए आए एक एक करके समझने की कोशिस करते हैं चक्रवात मिचौंग का च जो की बंगाल की खाड़ी में उत्पन हुआ है और देखा जा तो चिन्नई के तट से काफी करीब लगबग 80-90 किलोमेटर दूर इसके उत्पन होता है और इसका नाम जो दिया गया है वो मयामार के द्वारा दिया गया है और जो भी इस छेत्र में जो होते हैं चक्रवात उ जो है चार दिसंबर से तीन दिसंबर से सुरू हो के चार दिसंबर तक इतनी भयानक बारिश हुई कि पूरे चिन्नई के काफी इलाके जो है जनलमगन हो गए अन्मानी ताक्रे से आठ से लेके बारत तक जो है लोगों की जान गई है हजारों यानी 18-20,000 लोग जो है कहीं कहीं सिवी रस्थलों में रह रहे हैं और वहां की मुख्यमंत्री ने परधान मंत्री से चपन सो करोन से जादा की जो है राहत सहायता रासी मांगी है तो यह कहीं ने कहीं एक मुद्दा तो हई है लेकिन यह इसी तरह आठ साल पहले 2015 में चिन्नई में दिसंबर मां में आयो जो है हम इसको तुलना करके देखें तो वह जो आपदा आई थी वो अत्यधिक बार उसमें भी हुआ था अत्यधिक बारिस उसमें भी हुआ था अत्यधिक बारिक इसमें भी हुआ था लेकिन उस समय जो है कहीं ने कहीं वो प्राकृतिक आपदा से जादा वो मैनमेड के कारण वो आपदा में बदली हुई थी और इस बार जो है यह मिचौंग चक्रवाद के कारण एक चक्रवाथी बरसा जो एक different type की चक्रवाती condition उसके कारण जो है ये आया है ठीक है आई हैं हम इसको detail से समझते हैं चक्रवात मिचोंग जो है के स्वरूप जो है मिचोंग चन्नई में अभूत पूर बाढ़ आई है अभूत पूर या इसके पहले भी चुकि चक्रवात के कारण हुई है उन सबको अगर तुलना करें तो ये कहीं न कहीं 2015 में चन्नई में 2015 में दिसंबर में ही आया था वो अभी महीना भी ऐसा है कि जो है कहीं न कहीं तुलना करने में जो है कहीं सकारात्मक्ता दिखाई दिती कि वह भी दिसंबर 2015 में आई थी ये दिसंबर 2023 में आई है अधानी बरतने की जरूरत है ठीक है अगर लेकिन ये है कि थोड़ा सा ये भी एक ज्यादा तर लोग जानते ही होंगे कि आप लोगों को कोतुहल होगा कि पूरा भारत जो है सुखा है ऐसे में सर्दियों में चिन्नई में बार कहां से आ जाती है पिछली बार भी आ गए थी तो वह है कि चिन्नई में बार जो है दिसंबर नॉंबर से दिसंबर तक होती है जन्वरी तक वो लोटता हुआ मांसून होता है उत्तर पूरवी मांसून जो लोट रहा होता है और वहां से अरब सागर से नमी लेकर जो है चिन्नई और इस तरह से बारिस करते हुए चल जात आगे देखते हैं 2015 की चेन्नई बाड क्या हुआ था चेन्नई की बाड में 2015 में क्या हुआ था वो देखें तो देखें जो चेन्नई में उस समय जो 23 बाड आई थी यह आई है लेकिन यह 2015 की बाड से बिल्कुल अलग है क्यों क्योंकि पहले तो यहां पर 8-10 लोगों की मरने की बात है उसमें 200 से ज़्यादा लोगों की जान गई थी पहला अंतर तो यह है कि इसकी चिन्नई की बाड़ वो ज़्यादा मैनमेट आबदा क्यों थी क्योंकि इसमें जो है चार दिसंबर वाले में अरलब 8 से 10 लोगों की जान गई है या 12 मालों कहीं कहीं और उससे जो आई थ से ज़्यादा कहने कह सकते हैं कि वाटर मैनेजमेंट एक जलासे के वाटर जलासे मतलब तलाव नहीं है एक जो जसमें कह सकते हो कि डैम के नीचे जो रिजर्वेयर होता है वो पीने पानी के लिए वो चंबर मक्कम जलासे जो है इसके वाटर को मैनेजमेंट करने में जो व प्रबंधित करने की चंता जैसे इसमें जो है एक दिसंबर 2015 को लगातार बारिस उसके पहले बारिस हो रही थी इसमें जो है 33,996 million cubic feet तक जो इसमें पानी था वो साम तक आ गया था और इंजिनियरों को लगा कि अगर हम बाध नहीं खोलेंगे रिजर्बियर नहीं खोलेंगे तो इसमें ये तूट जाएगा या दरारा जाएगी इसको देखते हुए 19,400 क्यूसेक पानी क्यूसेक होता है cubic feet per second ठीक है क्यूसेक पानी जो है छोड़ा गया और ये कहेंगे सर 29,400 बाने लेकिन अगर आज आप तुलना करेंगे तो उसके पह पानी छोड़ा जाता था 900 उससे कई गुना ज्यादा लगबग देखा जातो 30 32 गुना ज्यादा एक ही दिन में पानी छोड़ दिया गया और उसकी भी कोई चेतावनी नहीं दी गई लोगों को ऐसे क्या हुआ कि 2015 में इस जलासे से जो एक्स्ट्रा बाध पानी छोड़ा ग जल गई और 2 दिसंबर की आधी राथ तक यानी एक दिसंबर को छोड़ा गया था और 2 दिसंबर की आधी राथ तक अढियार नदी में ही पानी छोड़ा गया था उस जलासे से और उस एक दिन जो है 29,000 से जादा जो है लगबग 30,000 की उसे पानी जो है छोड़ देने के कारण जो है यह जल प्रला की घटनाई हुई थी और आप यह कहेंगे कि सर ऐसा क्यों किया उन लोगों ने क्योंकि उनकी जो है नाकामी मान लिजिए क्योंकि IEMD जो है भारती मौसम विज्ञान पहले सही भारी बारिस की चितावनी 28 नॉम्बर को ही जारी कर दिया था कि बहुत भेंकर बारिस होने वाली है ऐसे में रिजर्वाल वालों ने जब उनके पास प्रयाप्त परमाने पर पानी था तो चाहते तो धीरे धीरे जबकि यह अनुमान लगा गया था कि जिसमें यह का गया था कि 50 mm तक बारिस का पुर्वान मान था ठीक है हला कि 5 cm हुई ज्यादा 29 cm हो गई लेकिन फिर भी अगर उसको धीरे-धीरे करके छोड़ते रहते पानी तो एक बार में जो उतना छोड़ना पड़ा पानी उस वो नौबत नहीं आती और कहीं ने कहीं जो ह है यह बाढ़ जो है बच सकता था तो इसलिए जो है उप्यूक परस्तितियों में खराब जलासय प्रबंधन जो है उस 2015 की चन्नई बाढ़ की घटना के लिए प्रमुक रुप से उसको उत्तरदाई माना गया हला कि कुछ लोग कहा है नदी घाटी में घर बनाना वो सब तो हई है लेकिन जो ततकालिक सबसे प्रमुक कारण था वो भैंकर बर्सा तो थी ही लेकिन अगर जलासय का प्रबंधन सही किया जाता तो पाणी जो आज़िए जाता वो आराम से निकल जाता लेकिन एक साथ इतना पानी भेजने के कारण जो है यानि कहीं ने कहीं खराब जलासे प्रबंधन के कारण वो बार आई थी जबकि 2015 की बार इस बार की तरह प्राकृतिक जलवाई परसुतियों के बजाए जलासे के प्रबंधन का परणाम है और इस बार का क्यों है इस बार का जो है एक मैचुंग या मैचुंग जो चक्रवात आया है उसके कारण जो है इस बार जो है वहाँ पे जलासे में पानी ज्यादा होने के कारण बाढ़ की सती देखी जा रही है ठीक है तो इस बार क्या अलग है देखिए इस बार अलग इसलिए है क्योंकि 2015 की बाढ़ के विप्रित वर्तमान बाढ़ चक्रवाती तूफान के प दर्ज की गई थी लेकिन उसको छोड़के सबसे जादा वर्षा दर्ज की गई थी और यहां जैसे जो आइमडी है भारती मौसम बिज्ञान संगठन उसकी अनुसार किसी भी जगहें पर 21 से जादा वर्षा होती है तो वह बेहद भारी वर्षा मानी जाती है और उस वहां पर 24 सेंटीमेटर की वर्षा होई थी इस से जो है कहीं ने कहीं इस्तिती वहां पर खराब हो गया था और देखा जाए तो उसके बाद जो है 3 दिसंबर से कई जगह से 4 दिसंबर मतलब अगर देखा जाए तो 35 घंटे में यानि 24 घंटे में तो 24 सेंटीमे लेकिन 35 घंटे में 43 स बारिस हो गई थी, जो कहीं ने कहीं, वहाँकी स्थिती को एक कर सकते हो कि आज़ बिगार सकती है। अब आप 43 cm एक यानि 35 घंटे में बारिस हो जाए, अनुमान लगाईएगा कि भारत के बहुत सारे छित्रों में तो पूरे साल में 43 cm बारिस नहीं होती है, और जो सामान नयवसात आता है वो लगभग 100 cm पूरे साल का आता है, ऐसे में एक ही 35-36 घंटे में अगर 43 cm बारिस कही हो जाए, तो निश्चित रूप से वहाँ पे तो बार आना ही था, ठीक है, अब यह है कि चक्रवात मिचोंग का प्रभाव इतना गंभीर क्यों रहा, क्योंकि तटी इलाके हैं, वहाँ तो हर साल चक्रवात, 4-5 चक्रवात तो हर साल आनी है, लेकिन इस बार के चक्रवात तमिल नाडु में इतना गंभीर प्रभाव क्यों दिखाया, उसको लेकर जो है, आईमडी के भारती मौसम विज्ञान विभाग के उपमहानिदेशक S. बालाचंदरन कहते हैं, कि इस सिती को गंभीरता के लिए तीन प्रात्मिक कारकों को उन्होंने जिमिदार तो रहा है, कि तीन प्रात्मिक कारक हैं, जिनके कारण ये तूफान जो है, जो चक्रवात है, इसका इतना गंभीर प्रभाव दिखा, सबसे पहले ये मिचोंग चक्रवात प्रणाली की तट से निकरता, मतलब जो देखा गया कि इतने तट के इतने करीब, लगबग 90 किलोमेटर दूर तट से केवन 90 किलोमेटर दूर था, और पिछली, जितना भी इसके पहले चक्रवात आये थे, उसकी तुलना में सबसे ज़्यादा तट के ये करीब था, तो जैसे कि आपको पता हो, कि जो उसके कटबंदी चक्रवात होते हैं, वो जो है, विशुवत रेखा के आसपास सागर के सतर से जलवास को लेकर भी उपर जाते हैं, धेर सारा जलवास अपने साथ उपर ले जाते हैं, और जाते हैं, फिर वहां पे तवाही लाते हैं, लेकिन होता क्या है कि ज़्यादा गहरे सागरों में आते हैं, तो अपने सारा धेर सारा पानी लाते हैं, लेकिन वो जो है चमता जो है कम हो जाती लेकिन यहां पर क्या था 90 किलो मीटर ही था तो इतना पास होने के कारण जो है उसमें जो है क्या है उर्जा बहुत ज़ाधा थी और दूसरी बात है कि इसमें जो उसमें उन्होंने बताया कि यह चक्रवाद प्रणाली ने आसमान रूप से स्पीड भी होती है वो आम तोर पे जो है 10 से 18 किलोवीटर परति घंटे की गति से चलती है वहां की जो चक्रवाथ होती है लेकिन इसकी गति जो है वहां से चली घटके 7 किलो मेटर हो गई फिर उसके बाद आगे चल कर ये केवल 5 किलो मेटर परति घंटे की रफ्तार से हो गया यानि कि जैसे तटकिक आसपास आया इसकी गती इतनी कम हो गई कि एक तरह से लगा कि वहां पे इस्थिर हो गया और ये अपने साथ चुकी सागरतल पे ही उसने अपने साथ धेर सारा जो है कहीने कहीं जलवास अपने पास और इकठा करना होना क्योंकि वह कहां था इस्थिर होना उसके बाद भी कहां था कि वह सागर में ही था और वहां पे उसको जलवास मिलता जा रहा था और वह और ज्यादा अपने अपने उसकी उर्जा जो है उसकी चमता जो है बरती जा रही थी और जब इतके तट करीब हुआ तो इस्तिर वास भर लिया था और चुकि बहुत तेजी से निकल गया होता बहुत तेजी से बारिस करके निकल गया होता तो निकल गया होता वहाँ पे क्या था रूक गया था पांच किलोमेटर के स्वीट बनी लगभग रूक गया था वो बड़े आराम से बारिस करते हुए निकला जिसक समझ लिए कि तीन प्रात्मिक कारण बताये उनके जो आयमडी वालों ने बताया कि तीन प्रमुक एक तड़ से काफी नजदीक का हुना अप अपेच्छा कृत जो पहले चक्रवात थे उनकी अपेच्छा बहुत धीमी गती से चलना या लगभग जो है बंद गती यानि सुस् में लगातार लंबे समय जो है घंगोर बारिस हुई इस मज़े से वर्तमान समय का बाढ़ चन्ड़ई में आई थी जो 15 का दिसंबर 2015 में बाढ़ आई थी वह जो है इस तरह की चक्रवाती परसितिया नहीं थी उसमें क्या था कि भारी बारिस का अनुमान था और उस अनुम वह उतना बिनास लीला नहीं आये होती क्योंकि जलासे में उनको पता था कि बारिस हो नहीं है तो धीरे-धीरे करके जल छोड़ सकते थे और एक ही बार में 29,000 क्यूसे से जादा यानि जो साल भर महीने भर का जो होसत है उस से लगबती स्गुना से जादा वजल एक ही दिन में छोड़ जाने के कारण उस समय चन्दवाण आई थी ठीक है आए चलिए दूसरा देखते हैं एसन पूर जो है यह ग्लोबल रेटिंग एजनसी है यह कहीं ने कहीं दुनिया के पूरे उसको लेकर और दुनिया के अर्थब्योस्थाओं को लेकर जो है यह आकड़े प्र दरसित करती रहती है इसका जो है पर्चेसिंग मैनेजर इंडेक्स और पर्चेसिंग मैनेजर इंडेक्स सर्विस वाला जो है वो काफी महत्पूर माना जाता है और उसके जरिये जो है विभिन देश अपने यहां या विभिन तरह के जो कर सकते हैं इंडेस्ट्री में जो क महत रहता है ठीक है तो यह कोसकर सहकते हो भी आधाया है यह निजी की छेत है। यह लेकिन यह है कि प्रमुक संथान है जो इस लिए जो है इस पर भी लोग ध्यान देतेह हैं जैसे अभी कुछ संस निसी संस्थाने जो है जीन का जो है सो कीिisoft ऑ कहता है इसे दिखे चलिए इसमें जो बात आई है उसमें ये बता रहा है स्टेंडर अन पूर कि जो भारत की विकास दर है अभी जो है जिस तरह से है और जो उसने अनुमाल लगाया है अगले चार साल का उसमें ये बता रहा है कि भारत दुनिया की जो प्रमुख अर्थिविवस्था है उसमें सबसे तेजी से बढ़ता देश होगा प्रमुख क्यों क्योंकि कई सारे हो सकता है छोटे छोटे देश हो या हो सकता है कोई देश अभी माइनस में चल रहा हो इसके बाद एक आएक वो 10 परसंट 15 उसकी बात नहीं कर सकते है लेकि जो बड़े देश होते हैं जो प्र 2030 तक दुनिया की तीसरी जब से बड़ी अर्थविवस्था हो जाएगा और साथी में इसने कहा है कि जो भारत का विकास अनुमान है जो अबरतमान का विकास अनुमान है वो कई सारे लोगों के उमीदों से जादा हो रहा है ठीक है उसके पीछे जो कारण है उसने जो बताय है उसने बताया है कि अगर आप भारत को और बहतर करना है यहारत तो बहतर करी रहा है लेकिन और बहतर करना है तो भारत को अपनी जो manufacturing sector है वो जो अभी service industry के में मेंली भारत की अर्थ बेवस्था में service industry का योगदान बहुत है करीब 60% से जादा है ऐसे में वो कह रहा है कि भारत service industry के साथ साथ जो है उसको अगर वो manufacturing hub के रूप में अपने को इस्थापित कर लेता है जो भकी की लाभांस है जो उसके हाँ कारसील जनसंख्या का बड़ा वर्ग है जो जवान जनसंख्या का अगर उसको अनलाग कर लेता है तो अनलाग करने के लिए वो बताता है कि जादा से जादा लोगों को skill दीजिए और महिला आबादी को सामिल कर लीजिए तो भारत को कोई संक नहीं है कि वो दुनिया की तीसरी अर्थ ब्योस्था बन जाएगी ठीक है और वो बताता है कि क्या-क्या आउसर है और दुनिया की अगर आप कहें कि बैस्विक विकास दर को भी इसने लेकर अनुमान बताया है तो वह कुछ बहुत अच्छा नहीं बताया है उसको वह यहां थोड़ा सा देख लेंगे ताकि पता लगेगा कि कहीं हमारे लिए ही तो नहीं अच्छा बताया है कई बार होता है कि ने दो लोग हो एक कि आप तारिप कर दो और चलो खुश हो रहा है दूसरा उससे ज़्यादा तारिप हो जाए तो थोड़ा सा लगता है रहे यार जब वह सब वही दुनिया अच्छा कर रही थी तो हम अच्छा करके क्या हुआ यह भारत की उलेखनी इसलिए है क्योंकि दुनिया की सती गड़बड है अपने इंट्रेस्ट को अपने जो उनके पाठक है या जो उनके ग्रहाक है उनके इंट्रेस्ट को ध्यान में रखते हुए यह सारी चीज़े करते हैं अगर उनके द्वारा यह चीज़े कही जा रही है तो यह निशित रूप से हमारे लिए सकारात्मक है आईए समझते हैं इसको लेके क्या कह रही है इसने अपनी रिपोर्ड ग्लोबल क्रेडिट आउट्लूप 2024 न्यू रिस्क एंड न्यू प्लेबुक में कहा कि भारत 2030 तक तीसरी सबसे बड़ी अर्थविवस्था बनने के लिए तयार है और अगले तीन वर्सों में सबसे तेजी से बरती प्रमुक अर्थविवस्था होने की उमीद है यारी अभी तो हई है आगे भी हो सकता है उसमें कहा है कि तीसरी सबसे बड़ी अर्थविवस्था बनने के लिए भारत को क्या करना होगा भारत का विकासपत की सरुपरी परिछण यानि उसका सबसे ज़्यादा इस पर देखना में ध्यान देने की जरूरत है कि भारत कैसे सेवा अधारित अर्थविवस्था से बैस्विक बिनर्मान के इंद्र ग्लोबल मैनुफेक्चरिंग हब के र रत विकर बनेगा या नहीं बनेगा ठीक है और उसके लिए जो जरूरी है ग्लोबल बैस्विक निर्मान हब के लिए जरूरी है उसके लिए है कि एक मजबूत लाजिस्टिक धाचा विक्सित करना होगा और साथ में भारत को सेवा प्रधान अर्थ बिनर्माण परमिक अर्थ विवस्था में बदलने के महत्वन जो है कहीने कहीं प्रयाज करने होंगे ठीक है चलिए देखते हैं कि भारती अर्थ-विवस्था उम्मेदों से आगे निकल रही है देखिए मैं तो जो मारे बच्चे हैं पहले से पढ़ रहे हैं वो जान रहे है कि पिषले साल भी मैंने जो कहा था उतना ही या उससे एकाघ बेसिक पॉइंट या उससे ज़्यादा ही रहा इस बार भी जो सित्वर मां में जो है linear communication सिर्पूर्ट inmac की रिपोर्ट dahi p Billy की रिपोर्ट Authi और भी इस अर्बी इस तरह की ट्रेट एजन्सी की रिपोर्ट ही, जैसे S&P ही भारत की 23-24 की विकास दर को 6.4% कर रहा, पहले 6% था, उसको 6.4% कर रहा, लगबग 6.2, 6.3, 6.5% ही सब लोग किये हुए हैं, तब भी मैंने कहा था कि लेकिन जो बाकी पेरामेटर्स बता रहे हैं, वो ये बता रहे हैं कि अंतिम जब आएगा त तो ये एक होता है, मुमेंटम, भारत ने एक सकारात्मक मुमेंटम ले लिया है, भारत की अर्थवेवस्था, और ये हमारे नहीं, भारत के लोगों के अंदर भी ये होती है, और इंडस्ट्रिस के लोग सब के अंदर जब होती है, तो जब सकारात्मक महाल बनने लगता है, तो अर्थविवस्था भी उसी तरह से पूरी अर्थविवस्था में सकारात्म को चीज़े दिखने लगती है तो वो मोमेंटम है जैसे पहली तिमाही में 7.8 परसेंट आया था मतलब अप्रेल से लेके जून तक जो है फिर जो दूसरी तिमाही आई उसमें जब 7.6 परसेंट लेकिन जितने भी लोग हैं वो ये मान रहे हैं कि भारत जो भी दुनियान मान अगर वो किसी ने 6 परसेंट लगाया है तो उसको मजबूर होके आगे बढ़ाना पड़ रहा है दभी डर ही रहा है क्योंकि बैस्विक परस्थितियां बड़ी बोलटाइल है भारत को छोड़ बचना जलनी पड़ती है ठीक है तो इसलिए देखिए यह बता रहे हैं ग्लोबल रेटिंग वाले जो है SNP वाले कि 2023-24 में भारत की विकासदर 6.4% रहने की उमीद है जो पिछले बित्तिवर्स जो एक्चुल डेटा था यह वास्तविक डेटा था ठीक है वास्तविक बताया कि भारत की विकासदर 2024-25 में यानि 23-24 में 6.4 तो 2024-25 में भी उसको 6.4% ही इसने माना कि उतना ही रहेगा 25-26 में इसने बढ़ा के कहा सेम हो 6.9% रहेगा और 26-27 में यह 7% हो जाएगा यानि यह बताया कि इस साल के बाद जो अगले साल 3 साल 4 साल है उसमें भी भारत क विकासदर तेजी से बढ़ती रहेगी ये एसेंट पूर्ड ने बताया और ये जो भी आंकडे बताये हैं जो और लोगों के अनुमान है उससे कहीं जादा है और मेरा तो कहना है इससे इसमें जितना भी आया है उसमें कम से कम 0.5 आप लोग देखिएगा जादा ही रहेगा ठ ठीक है अब इसमें कहा रहे हैं कि बित्वर्ष 2022 के अंत में जो है भारत 3.73 ट्रिलियन डॉलर थी यानि 3.73 ट्रिलियन डॉलर या 3730 अरब डॉलर की भारत की जीडिपी थी 22 के अंत में यानि 31 मार्च तक के आंकडे देखा जाए तो हमारी अर्थब्योस्था 3.73 ट्रिलियन डॉलर थी अभी कुछ लोग कह रहे हैं कि 4 ट्रिलियन डॉलर पास हो गया नहीं हो गया हम उसमें नहीं उलस्ते हैं ठीक है आई मैप कहता है ठीक है जो उसमें कहा कि भारत जो है 2027-28 तक तीसरी सबसे बड़ी जीडिपी के साथ 5 ट्रिलियन डॉलर हो जाएगा आई मैप का टोड़ा सा बड़ा था तो कुछ लोगों ने कहा कि भारत चौथे स्थान पर पहुंच गया है लेकिन अफिसियल डेटा नहीं है अब देखते हैं भारत जिस तरह से जो है लोगों को आश्चर चरिक मतलब सकारत्मक रूप से अशंबित कर रहा है यो अलग हो सकता है कि एक तरह से चलता रहेगा तो 2030 तक यहीं सदी के इस दसक के अंत तक निश्चत रूप से भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थवयोस्था हो जाएगा क्योंकि उसके आगे कि जो दो है एक तो जो अमेरिका है वो काफी ही है और चीन भी जो है चीन और उसमें भी काफी की अंतर है तीसरे और दूसरे में तो कहीं टाइम लगेगा चीन को पचाड़ने में लेकिन हमारी अनमान है कुछ लोग बैसे कहते हैं अलाकि आपको कन्फूज नहीं करेंगे मान के चलिए अगर आप तीसरी भी अर्थवयोस्था बन जाते हैं इस सदी के अंतर तक बतलब अभी यह आपके लिए काफी महत्वपूर्ण जो है उपलब्धी हो जाएगी ठीक है और इसमें बताया क्या है कि अगर भारत को बनना है तो उसके लिए बिनिर्माड प्रधान अर्थवयोस्था की और गमन करना परेगा जो अभी हम सर्विस सेक्टर ग्रोथ हमारा है उसक के बावजूद भी कंस्ट्रक्शन एंड मनुफेक्ट्रिंग इंडस्ट्री में जो है काफी तेज बृद्धी के कारण कहीं कहीं उभीकास दिखाई दिया इसने बताया कि अगर भारत की आर्थिक बृद्धी भविस्य की काफी हद तक जो है कि सेवा प्रधान अर्थवयो इसकी जैसी बहुत सारी घरेलू पहल है बिनिर्माण पहल जिसका मानना है कि इसको क्या होगा बनावा मिलेगा हलाकि अभी भी मैनिफेक्ट्रिंग सेक्टर जो है जी डी पी का सकल घरेलू उत्पात का 18 परसद है यानि बिनिर्माण छेत्र सकल घरेलू उत्पात का 18 और दूसरी बात है बिनिर्मार्स जो सक्टर है उसमें सेमी स्किल और स्किल दोनों तरह की रोजगार आते हैं और वो जो रोजगार आते हैं वो ज़्यादा तर दिर्ग कालिन रूप से होते हैं फेक्टरिया लगती हैं construction work होता बहुत सारी चीज़े होती service industry में तो क्या है एक चोटा सा hotel को लो एक चोटे से कमरे में सारा चीज़ कर लो तो revenue आ जाता है GDP बढ़ जाती service industry के रूप में लेकिन रोजगार देनी की छमता उतनी नहीं बढ़ पाती है लेकिन बिनिर्मान छेतर में वो चमता है जो कि जादा तर लोगों को रोजगार अच्छे रोजगार दे सकता है ठीक है इसलिए ये बता रहा है कि अगर ये जिसमें बदलना सुरू कर देंगा सरकार उस तरफ ध्यान भी दे रही है दुनिया भी कई सारी आकर्षन चीज है दुनिया मंदी हो रही है और आपको अन्मान बता रहे हैं तेजी से या अमेरिका की संस्था है तेजी से आप बढ़ रहे हो लगातार चार साल पांच साल जिसको पैसा लगाना है वो कहां लगाएगा जहां पे उसको तेज विकास हो और सुरचित म को कोई दिक्कत नहीं है लेकिन उस्की जो चमता है उसकी स्किल की आभी समस्या है हमें स्किल डिवलप्मेंट पर ध्यान देना पड़ेगा उसमें higher skill, semi skill दोनों तरफ पे ध्यान देना पड़ेगा जैसे कि ITI है और skill development India है engineering है और इस तरह की चीजे है उसी तरह से आपको ध्यान होगा सरकार ने अभी परधान मंत्री विश्व कर्मा योजना लाया है जो semi skill या handaster पे काम करने वाले लोगों के भी skill को बढ़ावा दिया जा सके ये काम करना दूसरी जो सबसे गंभीर समस्या है अगर आप पीछे के class को regular follow कर रहे होंगे तो जब मैंने भी सुबैंग का रिपोर्ट पढ़ाया था भारत को लेके तो उसमें बताया था कि यहां के country head ने कि अगर भारत को 2047 तक बिक से देश बनना होगा तो 8% की growth rate चाहिए और उसके लिए जरूरी है कि भारत को जो अपनी आजादी के जो अपनी आबादी का 50% है उसके उसकी रोजगार में भागिदारी को बढ़ाना यानि अपनी महिला आबादी को रोजगार में बढ़ाना यही भी यह बात कह रहा है कि काफी तक जो है स्रम्कों के काउसल और कारेबल में महिला भागिदारी अब ही अगर कारेबल में भागिदारी के रूप में देखें जनसंख्या लगबख 50-50% है लेकिन कारेबल के में देखें तो जो महिला है जो काम की मांग करें उसमें 20% रोजगार पाती है और पूरू 70% यानि दोनों का अंतर कितना है 50% का और यह बहुत बड़ा अंतर है महिलाओं को को कोशिस करके अगर इसमें भागिदारी में बढ़ा दिया जाए तो कहीं ने कहीं लोग को रोजगार में भागिदार बनाने को लेके तो यह बता रहे है कि इस से जो है दोनों कारक्ट भारत को अपने required लाप का लाप देने में सक्छम बनाएंगे दूसरा बता रही है यह तो चुनवती है हमें करना है कि स्रंबल को अनलाव करना है और सर में यह है कि इसमें उच्छ बिकास स्टार्टप पर स्टेकियां जो है जन्म लेंगी और साथी में जो कई सारे काम हुए हैं बुनियाड़ी धाचे और निवेस और नवाचार के कारण उसमें आटो मोटी छेत्र जो है बिकास के लिए तयार है जैसे जो अब तक किया गया है भारत में जो आटो मोबाइल सेक्टर है उसको यह बिकास के रूप में यह बता रहे है कि एक डिस्टल बाजार और दूसरा आटो मोबाइल सेक्टर वो बिलकुल तयार है अपने आपको लीड लेने के लिए ठीक है और चुनोतियां क्या बता रहे है कि स्रम बाजार को अनल स्थिर वित्फर पूसण श्रितियों से जोख्यूमों के रूपतियार कर रही है यह सारी चीज orada रहा है कि बैस्टित हर पे रब की बात है लेकिन जो यह चुनोंतियां बता रहे हैं कैसे स्थरम बल को अपने अनलाग करने की बात है कैसे सर्विस इंडस्टी को के सासाथ हम अपने manufacturing इंडस्टी को आगे बढ़ाएं ये सारी चीजें करने की हीट उष्ण दोनों बना हुआ था यानि कहीं ने कहीं इस जब्लू की रिपोर्ट बताती है कि 2011 से 2020 तक का जो 10 साल है उसने भारत में बार की भी समस्या या चुनोतियां उत्पन की और सूखे की भी चुनोतियां और समस्याएं उत्पन की ठीक है यह हम पढ़ के और रहे हैं क्योंकि अभी जो है चल रहा है जो है काव 24 का 28 सम्मेलन चल रहा है दुबई में यूए दुबई में शनिकतरव अमिरात में चल रहा है उसमें जो है विस जो है मौसम संगठर ने एक डिकेडल एक प कहीं ने कहीं ये रिपोर्ट जो वार्शिक रिपोर्ट प्रकासित कर रहा है उसके साथ ही ये कहीं ने कहीं कदम ताल मिला रही है क्योंकि जैसे ये बता रहा है कि दुनिया जो है दुनिया में जो ये दसक है वो अब तक के आने वाले दसकों में सबसे जादा इसमें जो है तो आईए इसको थोड़ा सा देखते हैं इसमें भारत के संदर वाले पहलू को जादा हमें भारत से जादा मतलब है दुनिया को भी देखेंगे लेकिन भारत से जादा देखिए इसमें जो विश्व मौसंपी ज्यान संगठन है उसने कहा कि बिगड़ते जलवाई परिवर्त की दर चिंता जनक रूप से बढ़ी है पूरे बिश्व में और अगर देखा जा तो यह दसक रिकार्ड में सबसे गरम दसक जो है रहा है यह कहीं ने कहीं बैस्विक अस्तर पे चुनोतियां उत्पन कर रहा है और भारत के लिए तो चुनोतियां इस तक करी रहा है भारत को जून 2013 में बाढ़ आई थी कहां पे उत्तराखंड में उत्तराखंड में जो चौरावारी ग्रेसियर ब्रेक हुआ था वो कहीं ने कहीं भयानक बाढ़ हिम्लत का पिगलना लेक का आउट ब्रस्ट इन सारे कारणों से कई सारे कारण थे जैसे देखिए भारी बारिस पहाड कहीं ने कहीं भारत की जो पिछली एक दसक में सबसे प्रमुख जो है कह सकते हो कि जलवाई की आधारित जो है क्लाइमटी या घटना रही है उसके बाढ़ के आधार पर देखा जा तो केरल में बाढ़ से बुरी तरह प्रभावित हुआ था दो हजार उन्नीस दो हजार बी देखी गई है इसके अत्रिक्त दो हजार इग्यारा से दो हजार बीस के दसक के दौरान देखें तो सूखा भी काफी समाजे कार्थिक जो है और मानमी प्रभाव पड़ा था भारत के 27 उसमें 28 थे फिर भी हमने 27 कर दिया है जो है 27 राज्यों में से 11 में जो है सूखा घोसि लोग के नुकसान के कारण खाद्यान के लिए लोग किस पर निर्भर हो गए थे सार्जनिक बित्रण पडाली पर और इसकी परिवारों की निर्भरता बढ़ गई थी इसी सुखे के घटना के दौरान प्रभावित छित्रों के 82 परशत घरों में खाद्य असुरच्छा का खत्रा देखा गया है और आप याद करिए 2013 में खाद्य सुरच्छा गारंटी लाए गए थी उसने भारत में 81 करण लोगों को यानि लगभग 75 परशत लोगों को क्या किया था अपने को सुरच्छा की गारंटी दी थी और कहीं ने कहीं उसने भारत में यह जो यह समस्या थ कि उसको बचा लिया था तो कहीं ने कहीं हम खाद्य सुरच्छा और इस चीज को अगर रिलेट करें तो हम चीजों को ज्यादा बहतर तरीके से समझ सकते हैं अब जरा सब बैस्विक अस्तर को लेकर क्या कहा किया है यह भी तो जानने कि भाई बैस्विक जलवाही रिपोर् में जो आपदा से विस्थापन हुआ था उसमें लगभग 94 प्रसत मौसम और जलवाई समंदी घटनाए यानि क्लाइमेट और जो क्लाइमेट चेंज के समंदी घटनाए थे उसके कारण जो है डिजास्टर के कारण जो विस्थापन यानि जो आपदा के कारण विस्थापन होता है उसमें 94 प्रसत climate और जलवाई के कारण हुआ था छे प्रसत और मायनमेड और अस तरह की जो है भोगोली की और किसी कारणों से विस्थापन हुआ था पूरे दुनिया अस्तर पे जैसे जो धादिवी प्रमुग प्रम विस्थापन के कारण होते हैं इसको climate migration बोलते हैं और भूक, खाद्य सुरच्छा और कूपोशन के समात्त करने के जो बैसित प्रयास कर रहे है उसमें इसने क्या लगा दिया पलीता लगा दिया जब 94 प्रस बस्थापित हो जाते हैं तो कहीं ने कहीं, यह भूक और इस तरह की जजो पर ये पलीता लगा देते हैं ठीक है, और क्या कह रहे हैं कि जलवाई परिवर्तन ने कई चरम प्राकिर्तिक घटना की संभावना को बहुत प्रभावित यानि बहुत जादा तरह से उसको उसने बढ़ा दिया है। हलाकि यह बात कह रही है कि जसी यह कह रहा है कि चरम गर्मी की घटना इसके कारण जो एक्स्ट्रीम हीट की घटना होती है उससे काफी बढ़ गई है और हीट वेप से जो भी लोग मौते उसमें सबसे अधिक मौते जो होती है या हताहत होते है उसके लिए हीट वेप यानि ग चक्रवात होते हैं उनके कारण सबसे अधिक क्या है आर्थिक छती जो है बैस्वी कस्तर पे वो उस कर्थवंदी चक्रवातों के कारण होता है और यह 10 साल में देखा गया और जो जो हताहत होते हैं वो सबसे ज़्यादा हीट वेप के कारण हताहत होते हैं बैस्वी कस्तर पे हाला कि इसमें अच्छी बाते भी कही गई थी कि जो अर्ली वार्निंग सिस्टम है प्रारंबिक चितावनिया प्रणाली है इसमें सुधार के कारण चरम घटनाओं से मौतों की संख्या में कमी आई है लेकिन आर्थिक न बच जाती है लेकिन कहीं ने कहीं उसकी छमता जादा है मौसम का जो है प्रहार जादा हो रहा है जल्वाई परिवर्तन के कारण तो अपना डिस्ट्रक्टिव पावर तो अर्थिक दिखाएगा ही दिखाएगा यह रिपोर्ट बताती है कि 2011-2020 का दसक 1950 के दसक के बाद पहल जहां पर जब 10,000 या उससे अधिक मौते का वाली एक भी अल्पकालिक यानि दिरकाल में भले हो गया जैसे बाढ़ा गई हो कोई और उस तरह की प्राकतिक आपदा हो गया उसमें एक ही बार में 10,000 लोग मर गये हो जलवाई समंदी प्राकतिक जलवाई समंदी ऐसी कोई घ केटर बात है दूसरा जो है इस report में कहा गया है कि 2021-2011-2020 के दौरान जो है सारजनिक और नीजी छेत्रो द्वारा जलवाई के छेतर में जो जलवाई के climate resilience या climate control करने के लिए mitigate करने के लिए जो पिनेंसिंग होती है वो दोगुना हो गया है हाला कि इस से ऑपourage कि यह उपिय देशों को प्राप्त करने के लिए इस दसक के अंत तक यानि 2030 तक कम से कम जो है उसको साथ गुना बढ़ाना पड़ेगा यानि जो दुगना की यह हो इससे काम नहीं चलेगा इस जो है सदी के अंत तक आपको साथ गुना बढ़ाएंगे तब जाके जलवाई क्लाइमिट के ज इसको नोट्स बनाईएगा ठीक है चलिए नमस्कार